हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने दो सेंटेंसेस लिखे हैं बोर्ड पे और मुझे बहुत कंफ्यूजन हो रही है कि मैं इनको कैसे प्रोनाउंस करूं। तो आ, आज हम ये कंफ्यूजन दूर करेंगे और मैं सर को बुलाना चाहूँगी कि वो मुझे और मेरे फ्रेंड्स को बताएं कि हम इसे कैसे प्रोनाउंस करें।
बिल्कुल जैस्मिन, और आज का वर्ड आपने हमसे क्वेश्चन बहुत अच्छा किया और ये मेरे ऑडियंस को भी बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा, आपने जो वर्ड वो लिखा है जैस्मिन, क्या आप इसको रिपीट कर सकते हैं?
मैं पिज़्ज़ा खाती हूँ।
ओके, जैस्मिन, तो मैं आपको सबसे पहले ये वर्ड बोलूं कि देखिए यहाँ वर्ड पिज्जा नहीं है, ये पिज्जा है। और जो आपने मुझे कंफ्यूजन दिया है तो हूं, और इसमें तो हूं नहीं दिया है, ये भी मैं कंफ्यूजन दूर करूंगा। बट फर्स्ट चीज, जैसे कि आपने एक वर्ड बोला प्रोनाउंसिएशन, तो मैं आपको बता दूं ये वर्ड पिज्जा है। This we should speak it pizza not pizza. अब हम बात करते हैं प्रोनाउंस की। आपने एक वर्ड यूज किया था कि प्रोनाउंस, ये वर्ड बिल्कुल सही है, ये गलत नहीं है। मगर जब हम प्रोनाउंसिएशन बोलेंगे तब प्रोनाउंसिएशन नहीं बोलेंगे, तब हम बोलेंगे प्रोनाउंसिएशन। अदरवाइज जो प्रोनाउंस वर्ड अकेला है वो गलत नहीं है, वो बिल्कुल सही है। अब हम चलते हैं स्टूडेंट्स इस पर्टिकुलर डिफरेंस में, और जैस्मिन ने मुझसे जो क्वेश्चन पूछा है, मैं पिज्जा खाती हूँ। जैस्मिन, ये तो मुझे प्रेजेंट सिंपल लग रहा है, बिल्कुल इजी इंडेफिनिट है, तो I eat pizza, it's very common. मगर कंफ्यूजन तो यहाँ होगी मेरे स्टूडेंट्स को भी, मैं पिज्जा खाती तो हूँ, राइट। तो यहाँ पर क्या होता है जैस्मिन, हम तीन चीजों का यूज कर सकते हैं, do, does और did. ये डिपेंड करता है हम किस जगह पर जा रहे हैं, किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। नो डाउट मैं आपको इसके दो यूज और भी बताऊंगा इस लाइन के बाद में, ताकि आपके और भी काम आए। पर फिलहाल हम इस टॉपिक पे चलते हैं। जैसे बोला मैं पिज्जा खाती तो हूं, तो आई और आई के साथ तीनों में से कौन सा लगता है जब हम प्रेजेंट की बात कर रहे तो तो ऑब्वियसली do लगेगा। तो I do eat pizza, right. तो हम लाइन बनाएंगे I do eat pizza, right. तो हमने एक बात नोटिस करी जैस्मिन कि अब आपको दोनों की इंग्लिश आ गई होगी, I eat pizza, I do eat pizza. मगर जैस्मिन मान लीजिए आपकी फ्रेंड पिज्जा खाती है तो क्या बोलेंगे? तो she Eats, आपने क्या लगाया?
ई
ईट्स पिज्जा, और यहां पर she does eat pizza, right. तो यहां पर अगर हमें बोलना है तो शी और डज लग जाएगा। रीजन is only one, क्योंकि I we you they plural के लिए हम डू लगाते हैं, ही she it singular के लिए हम डज लगाते हैं।
डज।
आ, ये टॉपिक तो आपको क्लियर हो गया होगा, मगर इसके साथ में मैं चाहूंगा मेरे स्टूडेंट्स को एक छोटा सा टॉपिक और क्लियर करवा दूं। जब बात do does did की चली रही है तो सबसे पहले तो इस टॉपिक को भी अगर क्लियर करना है तो ये भी मैं आपको बताऊं स्टूडेंट्स की अगर ये लाइन हमें पास्ट में बोलनी होती, मैंने पिज्जा खाया था, मैंने पिज्जा खाया तो सही, मैंने पिज्जा खाया तो था, दोनों ही सही है, ध्यान रखना, तो ही शो कर रहा है दोनों लाइनों के अंदर। तो मैं बोल रहा हूं मैंने पिज्जा खाया तो था। अब यहां पर क्या होगा, हम डिड का प्रयोग कर देंगे, तो I did eat pizza, ये भी सही बन गया। अब हमने इस टॉपिक को लगभग क्लियर कर लिया स्टूडेंट्स, और अब आप इन तीनों की लाइनें बना सकते हैं, चाहे वो प्रेजेंट हो चाहे वो पास्ट हो। अब बात आती है कि मैं आपको नयापन क्या सिखाने वाला हूं, नई बात क्या सिखाने वाला हूं, वो भी सीख लीजिए। देखो जैस्मिन, ये जो वर्ड है ना डू, इसको हम अवश्य के रूप में भी यूज कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे देखो जैस्मिन, मुझे आपको बोलना है आप हमारे घर आना, आप कहना sure sir I will come, तो मैं बोलूंगा प्लीज do come, अवश्य आना, राइट। आप अवश्य ये गाना गाना, please do sing it, right. तो मैंने क्या बोला, अवश्य, यानी कि किसी काम को हम किसी को कंपल्शन करेंगे यार आप ये काम जरूर करना, please do this work, okay, do this work हम कहते हैं नॉर्मल है। मगर मैं किसी को कह रहा हूं प्लीज do come, तो आप कहेंगे सर do come हमने तो कभी नहीं सुना। तो do come का मीनिंग ये है अवश्य आना। तो यहां पर तो हूं का कंसेप्ट भी आपको क्लियर हो गया होगा और अवश्य का भी कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, do does जैसे ही। जैस्मिन, क्या कुछ क्लैरिटी हुई आपको?
यस सर, अब दोनों में बहुत कंफ्यूजन दूर हो चुकी है कि खाती हूँ और खाती तो हूँ को कैसे प्रोनाउंस करें।
ओके, तो जैस्मिन क्या लगता है, जैसे आ, आप हमारे जो भी व्यूअर्स से डिस्कस कर रहे थे अभी कि ये एक प्रॉब्लम है और ये प्रॉब्लम, अब इसको आप प्रॉब्लम तो नहीं कहोगी, आप इसको चैलेंज ही कहोगी।
No sir. Yes.
Students, आप हमारी प्लेलिस्ट में जरूर जाइएगा, वहां पर आपको हंड्रेड अबव वीडियोस मिलेंगे। इसके साथ साथ हमने अपने पर्टिकुलर वीडियोस के अंदर बहुत सी बुक्स के एडवर्टाइजमेंट की है रिगार्डिंग English, रिगार्डिंग इंटरव्यू, आप प्लीज गो थ्रू होइएगा। Other than this we have a program of seven days with you, हम आपको यहाँ इनवाइट भी करते हैं and if it is not possible तो आप टेलीफोनिकली भी हमसे प्रिपरेशंस लेते हैं। और यदि आप एक अच्छा इंस्टीट्यूट खोलना चाहते हैं english speaking का, तो प्लीज हमसे कॉन्टेक्ट जरूर कीजिए। हम अपना मटेरियल आपको बहुत तेजी से स्पीड में आप तक पहुंचाते हैं और आपको ब्रश अप करते हैं regarding your institute. I hope Jasmine this topic is very clear to you.
Yes sir.
So thank you very much students, love you lot.